Hello everyone, मैं हूँ Kaash from Web Basics तो guys, आज हम बात करने वाले हैं Windows was unable to connect your Wi-Fi तो यह error के बारे में बात करेंगे जो आपके screen पे भी दिखाई दे रहा होगा तो सीखने के लिए इन वीडियो को इंट तक जरूर देखे आपके तरफ जाएंगे और यहां पर हमने जोन सा वाइफाय कनेक करने उस पर क्लिक करेंगे और यहां पर इस पर राइट क्लिक करेंगे और प्रॉपर्टी इस पर जाने के बाद यहां पर पासवर्ट पर यहां पर क्लिक करेंगे और यहां पर अपना पासवर्ट दुबारा हो चुका है, and अगर अभी तक आपका ये WIFE Connect नहीं हो रहा तो हम method 2 पर जाएंगे, method 2 है, यहाँ पर start पर जाएंगे यहाँ पर computer देख रहा हमें, यहाँ पर right click करेंगे, properties पर जाएंगे, device manager पर जाएंगे, device manager में जाके यहाँ पर हमें network adapters देख रहे हैं, एक बार इसको expand करेंगे तो guys यहाँ पर हमें अपना wifi का driver से लिख करना है अब यहाँ पर wifi का driver कैसे पता लगेगा हमें अपने यहाँ पर wifi के तरफ जाएंगे यहाँ पर right click करेंगे open network and sharing center पर जाएंगे यहाँ पर जाने के बाद change adapter settings पर जाएंगे तो guys जैसे कि हम देख पा रहे हैं हमारे यह connected है तो यहाँ पर हमें नीचे अपना driver का नाम दिख रहा है तो आपका भी यहाँ पर आपको driver का नाम visible होगा तो मैं एक बार देखता हूँ तो हमें जो यह दिख रहे हैं यह match हो रहे हैं इस से तो एक बार इसको minimize करते हैं तो हमें पता लगए हमारे यह Wi-Fi का driver है यहाँ पर इस पर सेलेक किये हमने यहाँ पर right click करेंगे और यहाँ पर इसको uninstall करेंगे ओके तो guys हमारे यह uninstall हो चुग है तो guys अब यहाँ पर जाएंगे और यहाँ आइकन दिख रहे हैं एक बार यहाँ पर लिखावार है scan for hardware changes एक बार इस पर आप एक लिक करेंगे इस पर तो guys हमारे जो यह driver है यह वापिस से इंस्टॉल हो चुक है एक बार इसको यहाँ पर एक्जिट करेंगे इसको भी एक्जिट करेंगे वापिस अपने वाइफाई की तरफ जाएंगे अपना वाइफाई से लेक्ट करेंगे करेंगे पासवेट एंटर करेंगे अँसटॉट करेंगे है ओक्य करेंगे तो ऑफ जैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स पर वाचिंग